रादे रादे दोस्तों कैसे है आप सब दोस्तों हमारे यूटूब चैनल पर आपका श्वागत है हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीज़ेगा और हमारे वीडियो को लाइक शेर और कमेंड जरूर कीज़ेगा दोस्तों हमारे वास्तु सास्तर के अनुसार सप्ता का हर दिन किसी ने किसी देवी देवताओं को अरपित किया हुआ होता है वेशे तो हमारे हिंदु धर्म के चो लोग हैं परती एक दिन सभी देवी देवताओं की पूजा राधना और उनका अशिरवाद प्राप्त करते हैं फिर भी दोस्तों वास्तु सास्तर कनुसान शब्ता का हिसाब से हर एक दिन विशेश देवी या देवताओं को शमर्पित किया हुआ दिन होता हैं और उस दिन उस देवी देवता के समक्स वर्ट उपवाश रखें उनकी पूजा रातना आउशे ही की जाती हैं कहा जाता है कि दिन के मुताबिक काम किया जाए तो देवी दियतों के अशिम किरपा व्यक्ति पर लगातार बनी रहती है तो ऐसे ही दोस्तों हम बात कर रहे हैं मंगलवार के दिन की और मंगलवार का दिन आप सभी लोगों को पताई होगा कि मंगलवार का दिन जो है भगवान हनुमान जी का दिन माना जाता है वैशे तो भगवान हनुमान जी के जो सच्चे भक्त होते हैं वो हर रोज उनकी पूझा रादना करके उनका अशिर्वाद प्राप्त करते हैं इसके अलबा इस दिन जो हैं मंगल गरह का भी कारक माना जाता है कहा जाता है कि जिन लोगों की कुंडली में मंगल दोस होता है उन लोगों को इस दिन हनुमान जी की पूजा आउश्य ही करनी चाहिए ऐसे ही कुछ काम और है जो मंगल वार के दिन करने से व्यक्ति को सुब फ हनुमान जी कि किरपा आउश्य ही बनती हैं जिस जातक पर हनुमान जी किरपा हो जाती हैं उनके जीवन की शारी प्रेशान ये भगवान हनुमान जी पल भर में खतम कर देते हैं तो दोस्तों हम आपको कुछ ऐशी चीजों के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे अगर आप लोगों ने मंगल वार के दिन हनुमान जी को भोग लगा कर अगर आप खुद घरन कर लेते हैं खा लेते हैं तो दोस्तों आपके जीवन की शारी प्रेशान या पल भार में खतम हो जाती है कुंडली में अगर मंगल ग्रह खराब इस्तती में हो तो जाते को मंगल वार के दिन हनुमान जी की पूझा राद ना करनी थी ये ऐसा करने से उनकी किरपा बर्षती हैं और मंगल दोस्ते भी वैक्ति को रहत मिलती है इसके अलावा मंगल वार के दिन लाल वस्तों को खाया जाये तो भी मंगल दोस्ते रहत मिलती है तो दोस्तों आईए जानते मंगल वार के दिन कौन सी चीज़ा आपको जो है खाने से आपके सारी समाप्त हो जाकर हनुमान जी की किरपा आपको उपर बनती है तो दोस्तों जो वेक्ति मंगलवार के दिन अगर मंगल दोस्त से पिडित हैं प्रेशान हैं तो उसे मशूर की डाल का सिवन अहुशे ही करना चीए ऐसा करने से मंगल दोस्त के चलते आरी प्रेशान उसे रहत मिलती है रक्त समंदित विमारी उसे जूज रहे हो तो ये उपाय आपके लिए बेहदी कारगार शाबित हो सकता है मंगल को बल और उर्जा का कारग ग्रहम कहा गया है और मंगलवार को इसका दान करे इससे खाए तो ये आपके लिए बहुत लापकारी हो सकते है दोस्तों मसूर की डाल बंगलवार के दिन आप खाने में आउशे बनाए और जो है या फिर भोग लगा कर हनुमान जी को भी आपको भी आउशे ही गरन करना चाहिए अगर आप ये लोग ऐसा काम नहीं कर सकते हैं तो आपको आज के दिन मसूर की डाल का दान आउशे ही करना चाहिए और अगला जो है दोस्तों कि जोतिस सास्तर का नुसार अगर किशी की कुंडली में मंगल दोस हो तो उशे चुकंदर आउशे ही खाना चाहिए जिया दोस्तों चुकुंदर का भोग आप हनुमान जी को भी लगा सकते हैं और फिर आप खुद गरहन कर सकते हैं इससे मंगल समन्दी परिशान या दूर होती है जातक अगर एनिमिक हो तो ये उपाई हर मंगलवार को जरूर करना चाहिए दरसल मंगल का सरीर में रक्त परप भाव होता है इसके से मंगल का बल मिलता है और शुप परपाव व्यक्ति को प्राप्त होता है और दोस्तों अगला जो है कि जोतिस सास्तर का नुसार व्यक्ति को मंगलवार के दिन हनुमान जी को बुंदी या फिर बुंदी से बने लड़ू आउशे ही चड़ाना चाहिए जहां ये अगर आप मंगलवार के दिन वर्द रखकर हनुमान जी के समक्स बुंदी या फिर बुंदी के लड़ू हनुमान जी को भोग लगाते हैं तो हनुमान जी आपके उपर बहुती जल्द पहश्ण होते हैं और फिर इनी बुंदी है लड़ू को आप खुद ये गरन करना जीए दोस्तों सास्त्रों में बताया है कि मंगलवार को बुंदी के लड़ू और बुंदी का परशाद बाटते हैं और खाने से मंगल अनुकूल होता है मंगलिक दोस्त भी ये लापकारी माना जाता है और अगला जो है दोस्तों कि ब्लड प्रेसर की समस्या स आप प्रेशान है आपके घर में अगर किसी व्यक्ति को ब्लड प्रेशर है तो इससे आप प्रेशान है तो आपको मंगल दोस्त का ये लक्ष न हो सकता है तो आशे जातकों को मंगल वार के दिन हनुमान जी को गुड और आटेशे बना रोट यानि लडू चड़ाना चाहिए इससे पौन शूत के किरपा होती है और मंगल समन्दी दोस्त व्यक्ति के सारे दूर हो जाते हैं और अगला जो हैं दोस्तों कि हनुमान जी को ये चीज़ आपको उशे ही चड़ाना चाहिए इससे आपके आर्थिक लाब आपको मिलता है अगर दोस्तों आपके जिवन में आर्थिक प्रिस्तानियत चल रही है वैपार मंदा है नौकरी में परमोशन नहीं हो रहा है या फिर बने बनाए काम आप लोगों के बीगर जाते हैं लाक महनत करने के बाद भी आपको अपनी महनत का पूरा फल जो है नहीं मिल पा रहा है तो दोस्तों आपको काम करना चाह यहीं कि जोति सास्त के मुताबिक हनुमान जी को फलो में केले अनार और आम अत्यंती पीरीयं हैँ तो अभी आम का शिजन चल रहा है अनार भी मिल जाती है और केला भी मिल जाता है तो इसे किसी चीज का तीनों मैसे एक चीज जो है आप हनुमान जी को अहुश्य और फिर इसके बाद मैं परशाद के रूप में सभी को बार दें और थोरा सा खुद के लिए भी रख लें, ऐसा अगर आप नियम इत रूप से करते हैं तो मारूति नंदन आप अपसे पशन होते हैं और अपने जातकों के सारे कस्ट जो है हर लेते हैं जियां दोस्तों भगवान हनुमान जी बहुत ही भॉले देव बताये गए हैं वो अपने भगतों की प्रेशान्य जो है पल भर में खतम कर देते हैं नाम लेने मातर से ही हनुमान जी अपने भगतों की सेवा के लिए हाजिर हो जाते हैं तो ऐसे ही दोस्तों कुछ और है जो आपको मंगलवार के दिन हनुमान जी को इन चीजों को भोगाउशे ही लगाना चाहिए तो इसमें दोस्तों सबसे पहला हैं लौंग इलाईची शुफारी हनुमान जी को लौंग इलाईची और शुफारी भी परशना है सनिवार के दिन या मंगलवार के दिन लौंग सुपारी और इलाई जी चड़ाने से सनि का कष्ट दूर हो जाता है कच्ची घानी के तेल के दिपक में लौंग डाल कर हनुमान जी के आर्थी करें संकट दूर होगा और आपको धन भी प्राफ्ट होगा और अगला जो है दोस्तो नारियल गरीबी से मुक्ती के लिए एक नारियल पर शिंदूर लगाएं और शे मौली यानि लाल धागा पांदे इसके बाद ये नारियल हनुमान जी को चड़ाएं ऐसा कम से गमी 11 मंगलवार को करें यदि इसी नारियल को लाल कपड़े में राइक के साथ लपेट कर घर के मुक्खे दरवाजे पर बांद दिया जाए तो घर में किसी परकार की अला बला नहीं आती है जादू मंतर तंतर का असर आपको बढ़ नहीं होता है और किसी की भी नजर आपके जीवन में नहीं लगती है तो अगला जो है गुड चने का परशाद है हनुमान जी को गुड और चने का परशाद तो अकसर चड़ाया ही जाता है यह मंगल का उपाई भी है इसे मंगल दोस्त मिठता है यदि आप कुछ भी चड़ाने की समता नहीं रखते हो या किसी के करण से आप चड़ा नहीं पाते हैं कोई भी चीज तो आपको दोस्तों गुड और चना हनुमान जी को मंगलवार के दिन आउशे ही चड़ाना चीए गुड और जो है चना हनुमान जी को चड़ाते हैं तो हनुमान जी से बहुत जल परष्ण होते हैं हर मंगलवार को हनुमान जी को गुड और चने का भोग लगाए इससे आपकी सभी प्रेशानिया दूर हो जाएगी और जो है जियोन में सुक्षम्रदी बनी रहेगी और इम्रती का भोग लगाने से संकट पोचन अत्यांती पश्ण होते हैं आपकी जो भी मनोकामरा है वह पूर्ण हो जाएगी बस मंगलवार के दिन हनुमान जी को इम्रती चड़ा करा जाएगी भगवान हनुमान जी के किरपास से आपकी जीवन के शारी प्रेशानिया दूर हो जाएगी और दोस्तों जो भी चीज आप हनुमान जी को चड़ाते हैं उसके बाद आप सविय को भी चीज खा लेनी चाहिए आपके जीवन की शारी प्रेशानिया खतम होती चली जाएगी